Class 10th का मैथ्स का चैप्टर नंबर 15 जिसका नाम है Probability, इस चैप्टर की Exercise 15.1 के question number 25 को डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Exercise 15.1 का question number 25 सॉल्व करते हैं। Which of the following arguments are correct and which are not correct, give reason. देखो इस क्वेश्चन के दो पार्ट्स हैं, दोनों पार्ट के अंदर ना आपको एक स्टेटमेंट दे रखी है, एक आर्ग्यूमेंट दे रखा है और आपने बताना है कि ये correct है या फिर नहीं। चलो पहले फर्स्ट पार्ट पे आते हैं। If two coins are tossed simultaneously there are three possible outcomes, two heads, two tails और one of each. Therefore for each of these outcomes the probability is 1 by 3. First वाले स्टेटमेंट में ये बोल रहे हैं कि अगर दो कॉइन्स को साइमल्टेनियसली मतलब एक साथ थ्रो किया जाए, एक कॉइन को दो बार टॉस करना या दो कॉइन्स को एक साथ ही टॉस कर देना एक ही बात होती है। तो अगर दो कॉइन्स को टॉस करेंगे तो तीन आउटकम हो सकती हैं, या तो दोनों के दोनों बार हेड आएगा या दोनों बार टेल्स आ जाएगा, या फिर ऐसा हो सकता है कि एक बार हेड आए और एक बार टेल आए। तो इन तीनों आउटकम्स की जो Probability है वो वन बाय थ्री है, ऐसा क्वेश्चन में बोला जा रहा है, जो कि पूरे तरीके से गलत है। अब टू कॉइन्स वाले केस के अंदर क्या होता है ना, मैं पहले आपको वो एक्सप्लेन कर देता हूं। इसका आंसर तो है not correct. अब क्यों गलत है उसे समझ लेते हैं। देखो दो कॉइन्स को टॉस करना है, सबसे पहले निकालेंगे टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स। पहले कॉइन को जब आप टॉस करोगे तो या तो हेड आएगा या फिर टेल आएगा, दो ही आउटकम्स है ना, तभी यहाँ पे टू लिखा हुआ है। फिर दूसरे कॉइन को जब टॉस करेंगे तब भी या तो हेड आएगा या फिर टेल आएगा, दो ही आउटकम्स है ना, इसलिए सेकंड टाइम भी टू लिखा हुआ है। तो two multiply by two total four outcomes होंगे। जब दो कॉइन्स को टॉस करते हैं तब टोटल फोर आउटकम ही होती है। अब सैंपल स्पेस भी बना देते हैं। सैंपल स्पेस का मतलब होता है collection of all the possible outcomes या list of all the possible outcomes. ये फर्स्ट टाइम कॉइन को टॉस किया और ये सेकंड टाइम कॉइन को टॉस किया, आपने ऐसे बनाना होता है। पहले ये फर्स्ट वाले में ना एक बार एच एक बार टी, एक बार एच एक बार टी। एच रिप्रेजेंट करता है हेड को और टी रिप्रेजेंट करता है टेल को। एच टी एच टी, एक बार हेड लिखना है, एक बार टेल लिखना है, एक बार हेड एक बार टेल। और सेकंड बार सेकंड टॉस के अंदर ना दो बार हेड दो बार टेल, दो बार एच दो बार टी, इस तरह से लिखना होता है। और फोर टाइम से लिखना है क्योंकि टोटल आउटकम्स कितनी है, फोर। क्लियर हो गया कैसे बना? पहले एक बार एच एक बार टी, एक बार एच एक बार टी, और यहाँ पे दो बार एच फिर दो बार टी, दो बार एच दो बार टी। तो ये देखो इस ये है हेड हेड, मतलब दोनों बार हेड आ रहा है। ये टी टी का मतलब है कि दोनों बार टेल्स आ रहा है।
एच टी का मतलब है कि पहली बार टॉस किया तो टेल आया, दूसरी बार टॉस किया तो हेड आया। और टी एच का मतलब है कि पहली बार टॉस किया तो हेड आया, दूसरी बार टॉस किया तो टेल आया। एच टी और टी एच ये दोनों अलग अलग आउटकम्स होती हैं। पहली बार टॉस करने पे हेड आना और दूसरी बार टॉस करने पे टेल आना ये अलग होता है, और पहले टेल आए बाद में हेड आए, इसको अलग आउटकम माना जाता है। अब ये जो प्रोबेबिलिटीज है ना, दोनों हेड आ जाए या दोनों टेल्स आ जाए या एक हेड आए और एक टेल आए, इन तीनों की जो probability है वो सेम नहीं है, अलग अलग है। देखो probability ऑफ टू हेड वो निकाल लेते हैं, टू हेड्स सिर्फ यहां पर ही आ रहे हैं तो ये फेवरेबल हो गया। टोटल फोर है, देखो one two three four, total four outcomes है, तो दोनों हेड आने के चांसेस वन बाय फोर होगा, क्योंकि टोटल फोर है उसमें से सिर्फ ये ही एच एच, सिर्फ ये वाला ही फेवरेबल है। दो बार टेल्स आ जाना, इसकी probability भी वन बाय फोर है। ये जो लास्ट वाला है ना टी टी, ये फेवरेबल है और total one two three four, total four outcomes है, तो दोनों बार टेल्स आने की probability वन बाय फोर है। लेकिन probability of one head and one tail वो टू बाय फोर होगा। देखो यहां पर भी एक बार हेड आ रहा है और एक बार टेल आ रहा है, और इसके अंदर भी एक हेड है और एक टेल है, तो ये दोनों फेवरेबल है और टोटल फोर है, तो वन हेड और वन टेल की जो probability है वो टू अपॉन फोर है। क्वेश्चन में ये बोला जा रहा था कि या तो दो हेड आएंगे या दो टेल्स आएंगे या एक बार हेड आएगा और एक बार टेल आएगा, ये तो ठीक है, लेकिन जो ये कह रहे हैं ना कि इन सब की probability वन बाय थ्री है, ये वाली बात गलत है। दो हेड अगर आ रहे हैं तो उसकी probability वन बाय थ्री नहीं है, वन बाय फोर है। दोनों बार टेल्स आने की probability वन बाय थ्री थोड़ी है, वन बाय फोर है। और एक बार हेड आएगा और एक बार टेल आएगा, इसकी probability टू अपॉन फोर है, डिवाइड करके वन बाय टू आ जाएगा। इन सबकी प्रोबेबिलिटीज बराबर नहीं होती हैं क्योंकि ये तीनों के तीनों इक्वली लाइकली आउटकम्स नहीं है। ये बात आई समझ में? इन सबकी probability बराबर नहीं है क्योंकि ये तीनों के तीनों आउटकम्स इक्वली लाइकली आउटकम्स नहीं है। और ये वाली बात आप अपने आंसर में भी लिखोगे, these outcomes are not equally likely outcomes. ये वाली जो आउटकम्स हैं, ये वाली आउटकम्स इक्वली लाइकली आउटकम्स नहीं है, इसलिए इनकी probability इक्वल नहीं होगी। तभी अपने आंसर में लिखा है नॉट correct, ये वाली जो स्टेटमेंट है वो गलत है। ये तो कह रहे थे probability वन बाय थ्री होगी, वन बाय थ्री थोड़ी है, probability तो ऐसे अलग अलग आ रही है सबकी। क्लियर हुआ? आगे चलते हैं, सेकंड पार्ट पे आते हैं। इस क्वेश्चन के सेकंड पार्ट में कह रहे हैं if a die is thrown there are two possible outcomes, an odd number और an even number, therefore the probability of getting an odd number is one by two.
अब क्वेश्चन में ये बोला जा रहा है कि डाई को जब आप थ्रो करोगे तो या तो odd number आएगा या फिर even number आएगा। तो दो ही आउटकम्स हो सकते हैं, या तो नंबर ऑड होगा या फिर नंबर इवन होगा। तो odd number आने के चांसेस वन बाय टू है, ये बात ठीक है। देखो डाई को जब आप थ्रो करोगे तो वन से लेकर सिक्स तक कोई भी नंबर आ सकता है ना। अब टोटल सिक्स में से तीन ऐसे नंबर हैं जो कि ऑड हैं और तीन ऐसे नंबर हैं जो कि इवन है। ये देखो वन, थ्री और फाइव, ये तीनों odd नंबर्स हैं, और टू, फोर और सिक्स ये तीनों even नंबर्स हैं। तो probability of getting an odd number वो होगा थ्री बाई सिक्स, डिवाइड करके वन बाई टू आ जाता है। Probability of getting an even number वो भी होगा थ्री बाई सिक्स, क्योंकि तीन even नंबर्स हैं और इसको भी डिवाइड करके वन बाई टू आ जाता है। तो odd number की probability भी वन बाई टू होती है, even number की probability भी वन बाई टू होती है। तो क्वेश्चन में जो बोला जा रहा है वो ठीक बोला जा रहा है कि डाई को जब आप थ्रो करोगे तो या तो odd number आएगा या फिर even number आएगा, तो दोनों की probability one by two, one by two है। तो ये वाली जो स्टेटमेंट है वो correct है। और ये वाली जो आउटकम्स हैं, ये वाली आउटकम्स इक्वली लाइकली आउटकम्स हैं, क्योंकि दोनों की probability एक दूसरे के इक्वल है। तो लास्ट में रीजन भी आप लिख दोगे, correct होने का रीजन ये है कि outcomes are equally likely outcomes. First वाले पार्ट में दोनों बार हेड आना या दोनों बार टेल आना या एक हेड आना और एक टेल आना, ये वाले जो आउटकम्स थे वो इक्वली लाइकली आउटकम्स नहीं थे, उन सबकी प्रोबेबिलिटीज अलग अलग थी। लेकिन इस वाले केस में डाई को जब थ्रो करेंगे तो या तो odd number आएगा या फिर even number आएगा। अब odd number आने की और even number आने की दोनों की probability सेम है। ये वाली जो आउटकम्स हैं इनकी probability सेम है, ये इक्वली लाइकली आउटकम्स हैं, इसलिए ये वाली जो स्टेटमेंट है वो correct है।